फोकुस आइडिए इनोवेट इनेट पहला कदम सीजन 3 में आप सभी का स्वागत है और हम आप पहुँचे हैं अमदाबाद साबर मती के रिवर फ्रंट के इस खुबसूरत एमफी थेटर में अमदाबाद के निवेशकों के साथ बाचीत का सिलसला शुरू करेंगे केमचों अमदाबाद साहिब बजार दस टकाई नती घटी हुने तमारों आवाज नतिया हो तो पाचू कहिए केमचों अमदाबाद जो बजार में रूपिया कमावा हुए तो हिम्मत राख भी पड़े याट लो थोड़ू गणू बजार घटे अटले तमरों आवाज दबाई ना जाओ जोई चलिए सिलसला शुरू करेंगे चर्चा का हमारे साथ दो खास महमान मौजूद है पहले उनका परिचाह करा दे अरुन्टुक्राल एम्डी और सीयो एक्सी सेक्योरिटीज के जिनसे फिर हम जनवरी फरवरी में हैं दस साल पहले 2008 में कुछ ऐसी बड़ी घिरावट दुनिया के बाजारों में आई थी और हमारे उपर असर पड़ाता सब लोग सबसे पहला तो यह पूछ रहें कि दस साल बाद वो कहानी रिपीट तो नहीं हो रही ना 2008 में एक बहुत बड़ा गिरावट आया था कुछ 60% तक का गिरावट आया था लेकिन 2009 में 70-80% का बड़ोत्री आया था तो पहले तो आपको यह द्यान में रखना है कि अगर कभी बड़ा गिरावट आता है तो अगर आप बने रहें और अगर कुछ और पैसा डालें जैसे तो यह सोच के चलना है कि अगर से लगता है तो यह अच्छी बात है इन्वेस्टर के लिए ट्रेडर को तोड़ा साफदान होना है लेकिन इन्वेस्टर के लिए हमेशा अच्छी बात होती है कि बजार गिरे लेकिन अब मैं आपके सवाल की तरफ आता हूं तो हमें वो चि इस कंसर्ण हमें बहुत जादा डरने की ज़रूत नहीं है तो इसमें आपके बात बिल्कुल सही है और दिकत ऐसी है कि अपने लिहाद से अगर हम देखें तो हमारी एकॉनोमी ने तो पिक अप करना शुरू किया है मतलब आम तोर पे बाजार में जो एनिलोजी दी जाती है कि टेस्ट मैच का कौन सा दिन है तो अपने हाँ तो टेस्ट मैच का दूसरा दिन है लेकिन यूएस में लगता है कि वह चौथा या पांचवा दिन शायद आगया है तो यह हो सकता है कि वहाँ पे थोड़ी शायद आगे रुकावट आए वहाँ पे जो परफॉर्मेंस चल र जो है प्राइमेरिली कंजम्शन डिर्वन स्टोरी है जो इंडिया का अभी भारत की जिसको हम बोलते हैं पर कैपिटा इंकम अभी दो हजार डॉलर से थोड़ा कम है तो ऐसा कहा जाता है कि अगर दो हजार डॉलर जब क्रॉस होता है तो डिस्क्रिशनरी स्पेंड बहुत कि आज डॉमिनोस का पीजा सब खा रहे हैं तो एक कंपनी है जो जो बिलियंट जो आपने सुना होगा उसका प्राइस बढ़ रहा है तो डिस्क्रिशनरी स्पेंड कई गुना बढ़ता है अगर हम कंजम्शन डिर्वर एकॉनमी है तो हमें वो चिंता करने की ज़रूत नही जाएगी दो हजार पच्छिस तक पांच रिलियंट डॉलर जाएगी तो अगर हम उस फेज में हैं तो अभी हमारा तो ग्रोफ शुरू है और डेमोग्रेफिक ली हम बहुत अड्वांटेज में 65 परसेंट अफ और पीपल और बिलो थर्टी फाइव एर्स ओफ एज तो यह एक बहुत बड़ी चीज है कि हमारी जो वर्क फोर्स है वह अगले कई सालों तक प्रोड़क्टिव रहेगी तो यह भी एक बहुत बड़ा पॉजिटिव है इस वर इस इंडिया इस कंसर तो अभी तो हम क्रेडिट कार्ट पर खर्च करना सीख रहे हैं अभी तो शुरुआ रहे हैं या उन निवेशकों से जो अपनी एसाइपी लगातार आपको देते जा रहे हैं अगर आप देखेंगे कि जो निफ्टी का जो पीक था तो जो 11,171 फ्रॉम देर तो मार्केट्स एफ करेक्टेड वहां से मार्केट करेक्ट हुआ है और्मोस लाइक छे परसंट तो दूसरा कार है ने कि आपका रियल एस्टेट इस नौट अल लिकृटिटिव अफ नौ तो जितना डिप होता है मार्केट्स में मेरे हिसाब से की इन्वेस्टर्स को इन्वेस्ट करना चाहिए और आज अगर आप एसाइपी बुक साइज देखिये दो साल पहले इत वस अलम में इन्वेस्टर्स को इन्वेस्टर्स को करना चाहिए तो इस लेवल पर हजार दो हजार पॉइंट भी कोई बड़ी बात नहीं है किस तरह से स्ट्राटेजी बनाएं क्योंकि दिक्केत क्या होगी अभी आपने कहा कि थोड़ा नीचे आए तो पैसे लगाईए किसी ने अबडी तोड़के लगा दिये अब वहां से भी जब 500,000 पॉइंट नीचे आए तो फिर वो कहेंगे यह तो गल्ती होगी आपने बहुत अच्छ स्ट्रावट में ही सारा पैसे डाल देते हैं तो इसका एक सबसे अच्छा तरीका यही है कि जब मार्किट अच्छा था 2017 बहुत अच्छा था तो कहीना कहीं थोड़ा प्रॉफिट बुक करके या अगर आपने कुछ टारगेट के इसाब से था और आपका वो गोल हो गया त इस साल कौन सी वो खास चीजें हैं जिस पर हमको नजर रखनी चाहिए कहां कहां और कैसे मौके मिल सकते हैं इस सवाल का जवाब लेंगे अपने दोनों एक्सपर्ट से लेकिन एक छोटे से ब्रिक के बाद एमदबाद में हैं आज साबरमती के रिवर फ्रंट पे हमदबाद के निवेशकों के साथ बाचीत का सिलसला आगे बढ़ाएंगे उसके पहले अपने एक्सपर्ट से जो हम बात कर रहे थे इस साल क्या वो खास चीजें हैं जिस पर नजर रखनी चाहिए ऐसा कहा जा रहा है कि अमेरिका में जब र कि अगर आपको बॉंड बढ़ते हैं तो मतलब डेट में रिटन अच्छा मिल रहा है आपको अगर तीन-चार परसेंट का रिटन अगर वहां दिखना लग जाएगा तो ऑविसली जो एकुटी मार्किट है वो थोड़े गबराएंगे कहीं भी जब इंट्रेट बढ़ते हैं यहां भी जब इंट्रेट बढ़ेंगे तो एकुटी ग तो उनका spending बढ़ेगा तो इंडियन IT company जो वापस अच्छा करना शुरू करेंगी और हमने देखा है कि कुछ दिनों से IT share थोड़ा अच्छा कर रहे हैं तो अगर global growth होगी तो emerging market की तरफ पैसा थोड़ा कम आएगा ऐसा लोगों को लगता है लेकिन क्योंकि हम सबसे ज़्यादा तेज बढ़ने वाली economy है fastest growing है तो जो पाई है उसका एक बड़ा शेर इंडिया को फिर भी मिलेगा अगर उन्होंने बाहर पैसा डालना है तो इंडिया ही ऐसी एक जगह है जहां पर पैसा उनको लगता है कि बढ़ेगा तो इंडिया को फ्लोज मिलते रहेंगे लेकिन अपने देश में भी क्या ब्याजदरे बढ़ सकती है अभी जो policy आई उससे तो ऐसा अंदाजा नहीं लगा कि RBI बहुत hawkish होना चाहता है बहुत जल्दी में rate बढ़ाएगा लेकिन जो आप बात कर रहे थे hybrid instruments की debt instruments की अगले 12 महीने के लिए क्या व्यू है आपका सबसे पहले तो investor को यह जानना जरूरी है कि fixed income जो instruments है इसका fundamental rule है mutual fund में कि अगर yields अगर उपर जाती है तो प्राइस नीचे गरती है this is investor related तो अगर आपको अगर sure shot आपको पता है कि यहां से yields उपर जाना है तो फिर आपका price गिरेगा और प्राइस गिरेगा तो आपका NAV गिरेगा और NAV अगर गिरेगा तो आपका return गिरेगा उसके कारण यह है एक तो उसका कारण है कि यील्ड कभ उपर जाते है जब आपका crude price उपर जाता है उसके चक्कर में आपका interest rate उपर जाता है fiscal deficit pressure आता है interest rate pressure आता है so next six months या one year के हिसाब से अगर देखे so there is a possibility की इंडिया में में 25 बेसे का शायद interest rate hike हो सकते है लेकि इन फैक्ट यह व्याजदरों की जो चर्चा चल रही है उसमें मेरा यह मानना है कि इस साल आपको कच्वे और खर्गोश वाली कहानी यादन तो वह रेस होने वाली है दो चीज के बीच में तो चीज क्या है एक है growth जो pick up कर रही है इंडिया में अमेरिका में काफी आ रखता है और वो कब आएगी और किस रफ्तार से आएगी और उसकी वज़ए से कितना पैनिक होगा बाजार में यह अंदाजा नहीं है तो आप उस पे जरूर नजर रखिएगा तो यह जो बॉन डील की बार बार बात करते हैं वह बॉन डील इसी इंफलेशन को इंटिसिप हो चुका है और रिवर्सल उपर की तरफ आया है इसलिए यह सबसे बड़ा रिस्क फैक्टर है तो अमेरिका के बॉन इल्ड पर या अपने देश में भी बॉन इल्ड पर और इंट्रेस रेट पे नजर जरूर रखेगा और इंफलेशन के आंकड़ों को आप किजेगा लोगों को लगा था शायद दो होगा लेकिन यह कमेंटरी सुनने के बाद और यह इंफलेशन के बढ़ने के मज़ा से अब शायद चार बार होगा ऐसा लोग डर गए इसलिए यह मार्किट जोर से गिरा था बिल्कुल यह पैनिक कभी भी कहीं भी हो सकता अच्छा एक और हमने देखी थी कि even Warren Buffett जैसे लोग जो प्योर वैल्यू इंवेस्टर बिल्कुल किसी भी कंपनी में और बाजार का वैल्यूएशन देखकर पैसे लगाने वाले वो भी यह कहने लगे थे 2017 में कि चूंकि ब्याजदरें बहुत कम हैं और इसी लेवल पर बनी रहेंगी इसलि कह रहें आप तो यहां पर देखने वाली बात है कि growth की वजह से EPS बढ़ेगा earnings बढ़ेंगे और सामने अगर interest rate बढ़ा तो PE नीचे आएगा तो आपका जो price होता है वो क्या होता है earnings multiplied by PE तो PE कम होने वाला है return बढ़ने वाला है earnings बढ़ने वाली है इन दोनों का end result इन दोनो देखने वाली बात रहेगी इसलिए 2008 का साल इंट्रेस्टिंग जरूर होगा और इंफलेशन की बात अभी आप लोग कर रहे थे crude की वजह से अब देखें क्रूड बढ़ना है यह बात सही है लेकिन क्यों बढ़ना है क्योंकि इसके producers ने जान बूज कर जो यह opaque countries हैं और जो अच्छी नियूस इसमें है कि इन्होंने तो दिसंबर 18 तक किये कट अनूंस किये हैं लेकिन अभी रिसेंटली कुछ तिनों में क्रूट नीचे आया थोड़ा सा उसका एक रीजन है एक तो यूएस में जो प्रूड़क्शन जो शेल गैस जिसे बोलते है उसका प्रोड़क है वो भी कम हो जाएगा और उनके जो वहां पर रिक्स थे पहले 360 कुछ रिक्स थे अभी 700 रिक्स पे काम हो रहा है तो मतलब और तेल आने की उमीद है और शेल गैस आने की उमीद है तो यह सब अगर हम देखें और अल्रेड़ी जो कुरूड है वह 70 से घटके 63 के आसपास तो अगर यह पॉजिटिव आया तो हमें थोड़ी शांती है कि हमारा इंफलेशन भी इंडिया में थोड़ा काबू में आएगा अब यह कमोडिटी की जो तेजी है उसमें क्या लगता है आपको दुनिया में ग्रोथ आ रही है तो यह भी आगे चलेगा देखिए काफी बाकी है यह देखने वाला है जैसे मैं बोल रहा हूं 2017 का इतना बड़ा रिटन आने के बाद 2018 में यह तो मैनेज एक्सपेक्टेशन तो ऐसे ही इसमें भी है कॉमोडिटी में डू वेल बट उतना बड़ा रैली का उमीद नहीं है तो यहां पे as of now we are neutral maybe you'll get a reasonable return but not exceptional return from here on चले सवाल जब आप पर जाएंगे उसके पहले एक आखरी सवाल मेरा है अरुन जी आप से ही पिछले तीन साल से मैं एक चीज़ देख रहा हूं हर साल जब जनवरी फरवरी होता है और हम expert से पूछते है कि क्या उमीद है आपको अगले साल से तो कहते हैं 20% तक तो earning growth आ जा हैं तो I think कुछ जगा तो बहुत अच्छे results आये हैं और हमें reversal मिला है कई सालों के बाद हम तीन-चार साल से बोल रहे थे कि earning नहीं आ रहा लेकिन जब यह साल शुरू हुआ तो कुछ auto companies में कुछ banks ने भी FMCG ने भी कुछ midcap IT ने भी तो कुछ result अच्छ है Cement ने भी तो I think earning reversal तो हुआ है ऐसा मुझे लगता है अगर हम individually देखे कुछ 70% companies ने अपना expectation बीट किया है और H1 तो obviously बहुत खराब था H2 का guidance भी अच्छा था और यह जो अभी third quarter हमने result देखे हैं यह काफी अच्छे हैं क्योंकि last year जो दो बड़े reform हुए GST और demonetization उसकी वज़ा से तो break reversal पहले हो सकता था और जो GDP का भी positive effect है वो अब आएंगे अब एक साल होने माला है तो किसी भी country में जहां भी GST लगता है उसका जो effect है वो एक दो सालों के बाद आता है तो वो भी हमें देखने को मिलेगा तो मुझे लगता है अर्निंग रिवर्सल कुछ हद तक हो गया है और अब यहां से गाड़ी अच्छा चलेगा चले तो अर्निंग्स की मदद इस साल मिलेगी ऐसी पूरी उमीद है लेंगे एक छोड़ा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद हम्दबाद के दर्शकों के सवालों के जवाब अम्दबाद के दर्शक यहां सावरमती रिवर फ्रंट पर एंफी थेटर में मौझूद है सवाल देवाब का सिलसला शुरू करेंगे मेरा सवाल यह है कि विच इस दराइट टाइम तो एंटर इंटर इंट इंट मार्केट एंट इंट इंट इंडिया में तो वैसे ही इंवेस्टमेंट लोग करते ही नहीं एक्विटी में और अगर आपके पास पैसा है तो मैं आपको इतना कह सकता हूं कि यह सही समय है क्योंकि अगर आज का देखा जाए तो पिछले पांच से सालों में जो हमारी चिंता है थी वह बहुत काम हो गई आप अपने मेक्रोज देखिए अब अपना जो कंट्री जो है फास्टेस ग्रोइंग है तेल का प्राइस पहले देड़ सो डॉलर था सो डॉलर के उपर होता तो और इंडिया फास्टेस ग्रोइंग है दुनिया का सबसे तेज बढ़ने वाली एकॉंडमी है एक्जिट का एक छोटा सा रूल होता है मैं बता जाता हूं सब लोग यह पुछते हैं कि एक्जिट का कोई जवाब ने देता है सब बोलता है एंट्री तो करिए एक्जिट वहां पे कुछ जो में मैंडेट था उसके अलावा कुछ करें अगर वो कंपनी हवाईजाज खरिदने लग जाती है कंपनी कुछ और काम करती है लेकिन प्रमोटर कहता है मुझे हवाईजाज खरिदना है और चौथा अगर उसके अकॉंट में कुछ गडबड हो तो यह ती करते हैं कि यह कंपनी अच्छी है के नहीं है क्या पैरामीटर से उनके क्या प्लांट विजिट करते हैं बैलन्सीट करते हैं क्या टेक्निकल पर करते हैं उसका जवाब सर मैं रजद जी से जाना चाहूंगा काफी सारे चीजे है जो हमारे फंड मैनेजर या जो इंवेस्मे करते हैं कि मैं वही stock लोंगा जिसका return on equity बीस percent के उपर होगा तो अगर 20 percent के उपर होगा तो तो that means मेरा fund manager क्या देख रह है कि वह देख रहा है कि quality है, consistent companies, corporate governance sir, जो बोल रहे थे corporate governance वाले जो company आपका future growth थी company है उसका future growth quarter on quarter यह 20 percent growth देगा, वो company में कोई comparative क्या होता है कि उसका मार्केट शेर क्या है, एक प्रड़क्ट है, उसका मार्केट शेर क्या है, मोनोपोली है कि नहीं है, ठीक है, फ्रांचाईजी मॉडल, जैसा अब साब ने बोला, जूबलें फूड, एक कंपनी है, पेज इंडस्ट्रीज, इस वेरी वेरी निश कांड़ रड़क्टे onlar के यह से यह सौ कंपनी है, जिसमें मैरे को पैसा डालना है, अब गुड़ म्यूवर्स के जुड़र में इसमें से 100 इसमें को covering is a company है. फिर उसको फ़र्दर उसको फिर फ़र्दर और यह करते कि उसमें से में को 30 कंपनी में इन्वेस्ट करना है इसमें करना चाहिए इसमें को.. बवारा कमीश का ज्याददा उन्समें लगाएंगे तो उन्चेबावमे वो लोग ह्री नौकल सही बात कुछ बोल ना चाहूंगा सके पहले कि आप कुछ गें अपका बेटा है आपके साथ यहां पर ताब इनको माउड दीजे तरह आप क्रिकेट मैच देखते हैं क्या कौन सा देखते हैं 2020 वन डे मैच सब ही रिखता हूं सबी देखते तो 2020 वन डे और टेस्ट मैच में अगर आपको खेलना हो या आपको स्ट्राटेजी बनानी हो टीम के लिए तो कुछ अंतर होता है क्या या अंतर होता है तो शेर बाजार में अगर आ रहे हैं आना चाहते हैं तो आपने ये मूड बना लिया है कि आप क्या करेंग लेकिन जिस दिन वो शेर गिरे और आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर हो तो यह मत सोचना कि अब तो लॉंग टम है 2020 खेल रहे हो तो 2020 ही खेलेंगे स्टॉप लॉस ट्रिगर होगा तो निकल जाएंगे दुबारा एंट्री लेंगे हमारे पास सबसे जादा सवाल उन दर्शक कि ट्रेडिंग ही करनी है या इन्वेस्टमेंट करना है तो आपको दुखसान ही होगा एक मैं इंट्रेस्टिंग चीजस में और ओड़ता हूँ आपने बोला 2020 खेलना है तो मैं इसको अपना एक योगा फिलोसफी के हिसाब से समझाता हूँ लोगों को तो तीन तरह के गु तो उसका पैसा कहीं पड़ा है उसका कहीं प्लॉट पड़ा है उसका कहीं एफडी पड़ा है उसको कुछ पता नहीं है शेयर में भी बोलता है किसी ने बोला डाल दो डाल दो किसी ने बोला प्लॉट ले लो वो तमस होता है दूसरा होता है रजस जैसे कि आप है उसको कु से कम आप जो है टेकनिकल ट्रेडिंग सीख लीजिए और तीसरा होता है सत्व जो की इन्वेस्टर होता है जो हर्मोनी से अच्छी कंपनीज में इन्वेस्ट करके बैठ जाता है और कई सालों के बाद अभी प्रोग्राम शुरू होने से पहले मेरे दर्शक आके मुझसे बोल करना है तो टेकनिकल ट्रेडिंग सीखना है और कोशिश करना है कि देरे-देरे सत्व की तरफ जाए एक अच्छी वेल्थ भी क्रेट करें क्योंकि फाइनल पैसा जो है वह आपको सत्व में मिलेगा बट कभी थोड़ा टाइम तक डॉन ट्रेडिंग से कमाई और पैसे लग करना चाहिए कि अगर मार्केट उपर जा रहा है और हमें अच्छी से वैल्यू मिल रही है तो उसमें प्रोफिट करके रिवेस्ट करना चाहिए अप जरूर कर सकते है कि प्रोफिट करके आप फिर वापिस लगाईए बट क्वेस्टिन यह आता है कि आप प्रोफिट करके आप लगाओगे कहां पर अगर आप यह पैसा अगर करे तो मेरे हिसाब से यह जादा फाइदा होगा मैं आपको एग्जांपल देता हूँ अगर आप कोई SIP करते हो सब्सक्राइए और आप सब्सक्राइए पांच हेजार रुपया हर मैन लगाते हो SIP यह आप बीस साल के लिए करते हो टीक है बीस साल में यह एक रिटरन ओफ टू मेरे साब से वालुएशन वाइज यह अल्मूस एक करोड कर चला जाएगा यह पैसा अगर आप टीस साल तक करे शाहिए इसका अगर आपने निखाल दिया कि जो ऐग电व अगर amuraından लगोंडे इंवेसंट ख़रव जपैसे जरूड हुआ रिक्रवेंट ऊपकारमागेशन जरूर निकाल यह पैसा है जरूर निकाली है अपकाईश मीकाल दिएर तो गोल गोल और निकालिए इक यह ऊठ्व गेशन एक है जब अच्छा रिटेन है तब प्रॉफिट बुक करना ही चाहिए, उसका इस्तेमाल तो करेंगे, अब बजार में तो रखने वाले हैं नहीं, लेकिन कुछ जो तरीके होते हैं कि आपने ये तैय कि या कि वन थर्ड लार्ज कैप फंड में लगाएंगे, वन थर्ड मिट कैप में लगाएंगे और वन थर्ड पैसा आप डेट में लगाएंगे, तो आप उसको बुक करके थोड़ा डेट में डालिए, ताकि जब बजार गिरे तो लेने के लिए फिर से एक्विटी में आने की जगे हो, थोड़ा चाहें तो लाज कैप में डालिए, या पूरा का पूर पूर्शन बहुत कम हो गया है, तो इस तरह से भी लोग बैलंसिंग करते हैं, इन फेक्ट फंड मैनेजर भी इस तरह से बैलंसिंग करते हैं, कि हमको अपना एवरेज एक्सपोजर इतना रखना है, तो ये यूजवल तरीके होते हैं, अगर आप चाहें तो इसके हिसाब से अपना पॉर्टफोलियो मैनेज कर सकते हैं, लिंग एक चूटा सा ब्रेक, कुछ और सवालों के जवाब ब्रेक के उस पार